तो हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं सब लोग अच्छे होंगे और उतनी अच्छे तरीके से आप लोगों की पढ़ाई भी चल रही होगी। तो बच्चों, परीक्षा के अंतिम प्रहार में अभी तक हमने अध्याय एक से लेकर अध्याय चौदह तक के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बात कर ली है। आज की इस क्लास में मैं आज आपको वापस से तीन अध्यायों के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बताने वाला हूं और इस तरह से पूरे सोलह के सोलह चैप्टर के मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को आपको बता डालूंगा। तो चलिए बच्चों, आज की इस क्लास को हम बिना किसी देरी के स्टार्ट करना चाहेंगे। तो देखिए बच्चों, यहां पर बहुत ही खूबसूरत अंदाज में सजाया गया आपको पोस्टर दिख रहा है, जिसका मेन हेडिंग है अंतिम प्रहार। परीक्षा पर हमने अंतिम प्रहार करना स्टार्ट कर चुके हैं और यह अंतिम प्रहार का आपका लेक्चर नंबर आठ होने वाला है, जहां पर मैं आपको अध्याय कौन सा, आपका चौदह, आपका पंद्रह और ये सोलह, ठीक है, अध्याय चौदह, पंद्रह और सोलह, इन तीनों अध्यायों के हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बात करने वाले हैं। इसके बाद एक और लास्ट लेक्चर आएगा जहां पर मैं आपको सैंपल पेपर डिस्कशन कराने वाला हूं। उसमें मैं आपको लिखने का फॉर्मेट सिखाऊंगा, चूंकि मैं एक बार और करा चुका हूं, लेकिन परीक्षा के एक दिन पहले फिर से हम सैंपल पेपर को सॉल्व करके देखने वाले हैं। ठीक है बच्चों, तो चलिए हम बात करने वाले हैं अध्याय चौदह के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में और यहां पर मैं बहुत अच्छे तरीके से अपने जो अध्याय चौदह के खजाना को खोलने जा रहा हूं। तो बस बच्चों, आपके इंतजार की घड़ी खत्म हो चुकी है और ये हमारा अध्याय चौदह का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन खुल चुका है, जो कि आपको यहां पर दिख रहे हैं पांच प्रश्न। ठीक है, आ जाओ। तो यहां पर मैं लिख देता हूं अध्याय कौन सा है ये, सर ये अध्याय चौदह का है, अध्याय नंबर सर ये चौदह का होने वाला है। यहां तक कि सर हमें अच्छे से समझ में आ चुका है, ये अध्याय चौदह का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है। ये देखिए गणितीय कथनों की जांच, जहां पर मैं आपको पांच क्वेश्चन दिखा दिया हूं। अब जरूरी नहीं है कि इसी क्वेश्चन को ही आपका एग्जामिनर आपसे पूछे। भैया अगर इतने क्वेश्चन को आपने कर लिया ना, प्रैक्टिस कर लिया है, तो आपको आइडिया हो जाएगा कि कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। समझ लिए तो रटना बिल्कुल नहीं है, गणित को रटोगे तो फिर गलत हो जाएगा। रटना नहीं है, क्वेश्चन को समझना है। समझने में कोई भी प्रॉब्लम आती है तो मैं बैठा किस लिए हूं, मेरे से हर एक क्वेश्चन का जवाब मिल जाएगा आपको, बस क्वेश्चन पूछने का आपको देरी है। तो ये पांच प्रश्नों की पहले तैयारी करेंगे, उसके बाद मिशन दो हज़ार तेईस में आओ और आपको बहुत सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे, उसकी भी तैयारी कर लेंगे। ठीक है बच्चों, इसके सॉल्यूशन के लिए आपको कहां जाना पड़ेगा, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आपको एक लिंक। उस लिंक में जाओगे, प्लेलिस्ट में जाओगे तो वहां पर आपको अध्याय चौदह के टोटल तीन पार्ट मिलेंगे। फर्स्ट पार्ट में हमने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर बात किया है। सेकंड और थर्ड पार्ट में मैंने तीन तीन नंबर वाले प्रश्नों के बारे में बताया हुआ है। ठीक है बच्चों, इस अध्याय से चार नंबर के क्वेश्चन पूछते हैं, एक ऑब्जेक्टिव रहेगा और एक जो क्वेश्चन रहेगा वो तीन नंबर के लिए रहता है। तो तीनों पार्ट के क्वेश्चन को आपको देख लेना है। देखने के लिए टाइम नहीं है तो आपको नोट्स भी मैं देने वाला हूं। जैसे आपको पढ़ना है, वीडियो से पढ़ना है या फिर नोट से पढ़ना है, मेन मुद्दा सर पढ़ना, आपके अच्छे नंबर आना चाहिए, चाहे कहीं से भी पढ़ो, मेरा उद्देश्य है आपको अच्छे अंकों से उत्तीर्ण करना। ठीक है बच्चों, स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट, फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो। अब हम बढ़ना चाहेंगे अपने अध्याय पंद्रह की ओर। तो अध्याय पंद्रह को हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में आने से पहले कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में जानेंगे जो प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए बहुत ज्यादा हेल्प करती है। खैर ये मिशन 2023 में भी मिल जाएगा, यहां पर भी आप इसको स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हो। घन और घनाभ के बारे में दिया गया है। जनरली बच्चों घन और घनाभ से ना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं। इस अध्याय में जो आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेंगे वो घन और घनाभ से ही ज्यादातर आने के चांसेस बनते हैं। तो यहां पर कुछ पॉइंट दी गई है, इस पॉइंट को आपको अच्छे से पढ़ लेना है। चलिए एक एक बार हम इस पॉइंट को पढ़ लेते हैं। देखिए बच्चों, घन और घनाभ में, घन और घनाभ में ये तीन जो बातें हैं ना वो कॉमन बातें हैं। ये जो तीन बातें हैं वो तीन नहीं चार, ये चार जो बातें हैं, ये जो चार बातें हैं ये दोनों में कॉमन होने वाली है। सर कौन कौन सी बात है, चलो एक बार पढ़ देते हैं कि फलकों की संख्या घन में बोलो या फिर घनाभ में बोलो, दोनों में छह छह होती है। फलकों की संख्या बच्चों कितनी होती है, घन बोले या फिर घनाभ बोले, दोनों में सर छह छह होती है। कोरों की संख्या पूछ ली जाए तो कोरों की संख्या, तो फलक अगर यहां पर छह है तो उसको डबल कर देंगे तो सर मिल जाएगा बारह। कितना मिल जाएगा, बारह। तो घन में या फिर घनाभ में दोनों में कोरों की संख्या हो जाएगी सर बारह। उसके बाद शीर्ष की संख्या, सर शीर्षों की संख्या ना यहां पर घन और घनाभ में दोनों में आठ आठ होते हैं। कितने, आठ आठ होते हैं। और यहां पर चौथा पॉइंट मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि विकर्ण की संख्या, चाहे वो घन में बोले या फिर घनाभ में बोले, विकर्ण की संख्या सर यहां पर चार होती है। ये कौन सा विकर्ण होता है बच्चों, ये होता है आपका यहां पर ये आकाशीय विकर्ण होता है। कौन सा आकाशीय विकर्ण कहते हैं इसको, ठीक है। तो कुल विकर्ण दो प्रकार के क्वेश्चन पर करता है आपका एग्जामिनर कंफ्यूज करने के लिए। अगर पूछ लिया जाए कि घन में कितने विकर्ण होते हैं तो आपका जवाब आना चाहिए कि सर चार होते हैं। कितने, चार होते हैं। अगर पूछ ले कि घन में कुल कितने विकर्ण होते हैं तो ये शब्द ध्यान रखना, कुल यानी कि टोटल, टोटल पूछ लेंगे बच्चों तो सोलह जवाब देना है। अगर पूछे मात्र की विकर्ण की संख्या कितनी होती है तो आपको देना है चार। तो बच्चों यहां पर सोलह जो है ना वो दो अलग-अलग पार्ट में बटे होते हैं। जो चार होते हैं वो आपका आकाशीय विकर्ण होता है और जो चा-, जो बारह होते हैं ना, जो बारह विकर्ण होते हैं सर ये पृष्ठीय विकर्ण होते हैं। सेम बात यहां पर घनाभ पर भी लागू होती है कि सर कि अगर पूछ ले कि घनाभ में विकर्ण की संख्या कितनी होती है तो सर आपको जवाब देना चार होती है। अगर टोटल पूछ ले, कुल पूछ ले, कुल विकर्णों की संख्या तो सर यहां पर सोलह होती है। बिल्कुल आपका सही जवाब हो जाएगा। अब ये चार जो होते हैं वो आपका आकाशीय विकर्ण होता है और यहाँ पर जो बारह होते हैं ये सब पृष्ठीय विकर्ण होते हैं। ये चारों जो बात है ये दोनों में कॉमन है, एक को याद करेंगे तो दूसरा वाला बन जाएगा क्योंकि दोनों में ये कॉमन होने वाला, ठीक है। अगला जो पॉइंट दिया गया सर पांचवा नंबर की बोला गया है कि घन का आकाशीय विकर्ण हम कैसे निकालते हैं, तो ए स्क्वायर रूट थ्री इकाई से निकालते हैं। ये क्वेश्चन एक बार पूछ लिया गया था कि अगर किसी घन का अगर हमें भुजा दिया गया है, पांच दिया गया है, पांच इकाई दिया गया है, तो उस घन का आकाशीय विकर्ण क्या होगा, तो एक ही जगह बस आपको चिपकाना था पांच, तो पांच ये हो जाएगा वर्गमूल तीन इकाई। इतना ही लिखना था आपको, एक नंबर मिलने वाला था। इतना इजी क्वेश्चन आपके एग्जामिनर आपसे पूछने वाला है। फिर यहां पर छठवां नंबर के पॉइंट में पढ़ता हूं घन से संबंधित, यदि घन की भुजा ए इकाई हो तो घन का पृष्ठीय विकर्ण बराबर ए वर्गमूल दो इकाई होता है। यहां से भी एक क्वेश्चन बन सकता है कि आपको किसी घन की भुजा दे दी गई है, क्या मान लो कि दो चार छह आठ दस कुछ भी दे दिया गया है और आपसे पूछ लिया कि उसका पृष्ठीय विकर्ण क्या होगा, तो एक ही जगह जो आपकी भुजा दिया गया उस भुजा के मान को चिपका देना है, वही आपका उत्तर हो जाएगा। अगर ए बराबर सर दो सेंटीमीटर दिया गया है तो यहां पर आकाशीय विकर्ण क्या हो जाएगा, यहां पर एक ही जगह रखोगे दो, फिर वर्गमूल दो लगाओगे, चूंकि ये सेंटीमीटर में दिया था तो इकाई की जगह क्या आ जाएगा सर, सेंटीमीटर में आ जाएगा। इस तरह से कंफ्यूज करने के लिए भी ऑप्शन अलग-अलग बना सकते हैं। ये देखकर सेंटीमीटर दे देगा, फिर दो वर्गमूल दो लिखकर वर्ग मीटर दे देगा, या फिर मीटर दे देगा, या फिर घन मीटर दे देगा। तो आपको यहां पर मात्रक को भी ध्यान देना, इकाइयों को भी ध्यान देना है, ठीक है। अगर वो सेंटीमीटर में दिया है तो आपका इकाई यहां पर क्या लगेगा सर, सेंटीमीटर लग जाएगा, ठीक है। चलिए पांचवा नंबर का पॉइंट जो दिया गया घनाभ में वो क्या है सर, घनाभ के आकाशीय विकर्ण की लंबाई हम कैसे निकाल करते हैं। लंबाई यहां पर थोड़ा सा थोड़ा सा सुधार करना बच्चों, थोड़ा सा क्या सुधार करोगे, यहां पर लगेगा वर्गमूल, क्या लगेगा, बड़ा सा वर्गमूल लगेगा। लंबाई बराबर वर्गमूल, लंबाई बराबर कौन सा लंबाई सर, ये आकाशीय विकर्ण। आकाशीय विकर्ण कैसे निकालेंगे, तो लंबाई बराबर बड़ा सा लगाएंगे वर्गमूल, फिर उसके अंदर में लिखेंगे लंबाई का वर्ग धन चौड़ाई का वर्ग धन, यहां पर भी धन आएगा बच्चों, थोड़ा सा सुधार करना, ठीक है। तो लंबाई का वर्ग धन चौड़ाई का वर्ग धन ऊंचाई का वर्ग होता है। बिल्कुल इसको स्क्रीनशॉट ले लो। घन और घनाभ से इतने ही क्वेश्चन आपके एग्जामिनर आपसे पूछने वाला है, इससे बाहर कुछ भी नहीं आएगा, इससे बाहर कुछ भी नहीं आने वाला है, ठीक है सर। चलिए तो घन और घनाभ के बारे में समझ लिया, आगे चलते हैं और यहां पर आपको दिया गया बेलन के बारे में, सिलेंडर के बारे में दिया गया है, जो आप लोग घर में यूज करते हो ना सिलेंडर, जिसमें आप खाना बना रहे हो, उसी के बारे में बात हो रही है, सिलेंडर के बारे में बात हो रही है। तो यहां पर बच्चों देखो, ये जो आपको दिख रहा होगा ये, ये आपका इस सिलेंडर की ऊंचाई है। क्या है बच्चों, सिलेंडर की ऊंचाई है, नहीं दिख रहा होगा, काले कलर से लिखता हूं, काले कलर से देखो, आ जाओ।
कहाँ गया ब्लैक, हाँ ये ब्लैक, ये आपको दिख रहा है सर, ये हमारे सिलेंडर की ऊंचाई है। क्या बच्चों, सर ये सिलेंडर की ऊंचाई है, ये एच हो चुका, क्या ये सर एच हो चुका सिलेंडर की ऊंचाई। अब ये सिलेंडर का जो यहाँ पर आधार है, ये जो आधार है ना, ये कौन से शेप में आपको दिख रहा है सर, ये हमें वृत्त की तरह नजर आ रहा है। और वृत्त में हमें पता है कि सर ये होता है केंद्र ओ, और ये केंद्र ओ से यहाँ पर परिधि तक की दूरी, परिधि तक की दूरी सर ये कहलाता है त्रिज्या। क्या कहलाता है बच्चों, त्रिज्या कहलाता है। तो एक बार तो क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में यही पूछ लिया गया था कि किसी भी बेलन के आधार का व्यास कैसा, आधार, आधार कैसा होता है, तो आधार कैसा होता है बच्चों, ये सर वृत्ताकार होता है। कैसा होता है, वृत्ताकार होता है। बिल्कुल ये आपका जवाब हो जाएगा, ठीक है। अब देखो यहां पर कुछ फॉर्मूले लिखे गए हैं जो कि बेलन से संबंधित होने वाला है। ये तीन फॉर्मूले अगर आपने याद कर लिए तो बेलन से संबंधित कोई सा भी क्वेश्चन दिया जाएगा आप उसको इजीली सॉल्व कर लोगे कि सर बेलन का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल निकालते हैं टू पाई आर एस से, और अगर पूछ ले कि बेलन का संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे तो टू पाई आर फिर ब्रैकेट में आर प्लस एच लिखेंगे, जहां पर ये पाई क्या है बच्चों, पाई का मान आप रखेंगे बाईस बटे सात, आर क्या है तो आर क्या है इस बेलन के आधार की त्रिज्या है। क्या है बच्चों, आधार की त्रिज्या है, ठीक है। एच क्या है, इस सिलेंडर की, इस बेलन की ऊंचाई है, ठीक है। तो यहां पर सबका मान रखेंगे, चिपकाएंगे, उसको सॉल्व करेंगे, कैलकुलेट करेंगे, आपका बेलन का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल मिल जाएगा। यहां पर सेम बात लागू होती है, पाई बाईस बटा सात, सर यहां पर आर जो है इस बेलन के आधार की त्रिज्या है, ठीक है। एच क्या है सर, ये ऊंचाई होने वाला है। उसके बाद अगर आपसे पूछ ले कि बेलन का आयतन कैसे ज्ञात करेंगे तो पाई आर स्क्वायर एच, बिल्कुल सजा कर अपनी कॉपी पर लिख लेना, स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट ले लो बच्चों, ठीक है। चलिए खैर इसको स्क्रीनशॉट नहीं लोगे तब भी आपको पीडीएफ के फॉर्म में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इसको देने वाला हूं, वहां से भी आप इसको याद कर सकते हो, लिख सकते हो, ठीक है। चलिए अब हम बढ़ना चाहेंगे अगले शेप की ओर। अगला हमारा जो शेप आ चुका है सर ये शंकु है, जिसे हम बोलते हैं कोन। सर ये शंकु जो है ना वो हम आइसक्रीम खाते हैं उसी के तरह नजर आ रहा है। यहाँ पर जो आइसक्रीम खाते हो जिस पर आइसक्रीम भरा होता है उसी को उल्टा रख दिया गया है, ये उसी की तरह ही दिख रहा है बच्चों, बिल्कुल दिख रहा है, ठीक है सर। अब देखो शंकु के संबंधित यहाँ पर चार आपको फॉर्मूले याद रखना है कि सर शंकु का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल निकालने के लिए पाई आर एल होता है। यहां पर सर पाई तो है बाईस बटा सात, आर क्या है, अब यहां पर आर को समझते हैं। देखिए बच्चों चलिए यहां पर सर मुझे देखने पर यह समझ में आ रहा है कि ये शंकु है ना, इस शंकु का ये आधार भी जो है ना वो कौन से शेप में नजर आ रहा है सर, ये शेप में नजर आ रहा है, वृत्त के शेप में नजर आ रहा है, ये वृत्ताकार हमको दिख रहा है। देख लो ये वृत्ताकार आपको ये दिखने वाला है, सबको दिख गया, सभी बालकों को दिख गया, ठीक है सर, ये वृत्ताकार हमको दिख रहा है, ठीक है। अब देखो सर ये जो है ना, यहां से ऊपर से लेकर ये यहां तक, यहां तक, ये बच्चों इस शंकु की ऊंचाई कहलाती है। ये एच क्या कहलाता है बच्चों, ये कहलाता है आपका एच कहलाता है शंकु की ऊंचाई। अब हमें पता है कि शंकु का जो आधार होता है ना वो वृत्ताकार होता है, यानी कि ये केंद्र हुआ तो यहां से केंद्र से इस परिधि तक के किसी भी बिंदु तक की दूरी सर ये त्रिज्या कहलाता है। तो आर क्या हुआ बच्चों, आर क्या हुआ, शंकु के आधार की सर त्रिज्या हो गई। अब यहां पर सर ये एल क्या होता है, तो एल होता है आपका तिर्यक ऊंचाई, जिसे हम स्लैंट हाइट भी बोलते हैं, english में स्लैंट हाइट भी बोलते हैं। तो यहां पर तिर्यक ऊंचाई, चाहे तो आप इसको इधर बोल दो, ये इधर बोल दो, या फिर इस साइड को बोल दो, ये दोनों आपके स्लैंट हाइट होते हैं, तिर्यक ऊंचाई होते हैं। इसी को हम एल से रिप्रेजेंट करते हैं। अब बच्चों यहां पर देखो, इसको हम निकालते कैसे हैं, देखो इसको हम निकालते कैसे हैं। खैर यहां पर ये लिखा हुआ है कि इसको निकालते कैसे हैं। तो बच्चों यहां पर देखो, यहां पर आपको एक दिखने वाला है भैया समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज, ये पीछा नहीं छोड़ेगा, पीछा नहीं छोड़ेगा गणित में आपको समकोण त्रिभुज दिख रहा है। अब यहाँ पर 90 अंश का कोण बनता है, तो 90 अंश के कोण वाली सामने वाली जो भुजा है ये आपका कहलाता है सर कर्ण कहलाएगा। अब मान ले कि यहाँ पर अज्ञात कोण बना थीटा, तो थीटा के सामने वाली भुजा को हम बोल दिए लंब, तो अगली वाली जो भुजा बच चुकी है सर ये नीचे को हम बोल देंगे आधार। तो यहाँ पर हम पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे, तो पाइथागोरस प्रमेय क्या कहता है सर, ये कहता है कि कर्ण का वर्ग बराबर, तो कर्ण का वर्ग है यानी कि एल का वर्ग बराबर सर होता है आधार का वर्ग धन लंब का वर्ग होता है। तो आधार तो यहां पर ये सर दिया गया, आधार का मान दिया गया, आर का वर्ग करेंगे, फिर प्लस करेंगे, हम करेंगे लंब का वर्ग, तो सर यहां पर लंब दिया गया एच, तो एच का वर्ग करेंगे। हमें तो निकालना था एल का मान, तो दोनों पक्षों में हम वर्गमूल लेंगे, तो यहां पर हमें मिल जाएगा आर स्क्वायर प्लस का एच स्क्वायर मिल जाएगा। ये फॉर्मूला देखो कहां से आया, मैंने आपको बता दिया। शंकु की तिर्यक ऊंचाई को मैंने यहां पर पहले ही आपको समझा दिया। इस तरह से आपको शंकु की तिर्यक ऊंचाई ज्ञात कर लेना है। ठीक है बच्चों, देखिए यहीं से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि अगर शंकु के आधार की त्रिज्या दे दी गई है 4 सेंटीमीटर या फिर कुछ भी दे दे, और शंकु की ऊंचाई आपको दे दिया गया 10 सेंटीमीटर या फिर कुछ भी दे दिया गया है, और आपसे पूछ लिया गया कि शंकु की तिर्यक ऊंचाई क्या है, तो एच का मान चिपकाओ और आर का मान चिपकाओ, उसको कैलकुलेट करो, आपका आंसर आपके सामने आ जाएगा। ये क्वेश्चन मैंने करवाया हुआ है, आप जाकर मिशन 2023 के अंतर्गत देख सकते हो। ठीक है, चलिए सर शंकु का संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे, तो पाई आर फिर ब्रैकेट में आर प्लस एल, आर क्या है आपको पता है कि सर त्रिज्या है, पाई का मान बाईस बटे सात, यहां पर एल क्या है बच्चों, एल क्या है सर तिर्यक ऊंचाई है। फिर शंकु का आयतन निकालना है तो एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच होता है, और शंकु की, शंकु की तिर्यक ऊंचाई निकालने का मैंने यहां पर आपको फॉर्मेट सिखा दिया है। तो ये चार फार्मूले, चार आपके फार्मूले कौन से संबंधित हो चुके हैं। अब हम बढ़ना चाहेंगे अपने अगली आकृति की ओर, अगले शेप की ओर, और अगला शेप जो हमारा आ चुका है गोला। क्या आ चुका सर, ये आ चुका है गोला, जिसे हम स्फीयर बोलते हैं english में। गोले से संबंधित यहां पर आपको तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइनें याद रखनी है। ठीक है बच्चों, आ जाओ देख लो। देखो सर गोले का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे फोर पाई आर स्क्वायर से। अर्ध गोले, अर्ध गोले का संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल निकालेंगे तो ये हो जाएगा थ्री पाई आर स्क्वायर. और कहीं गोले का आयतन पूछ ले तो हम निकालेंगे चार बटा तीन पाई आर क्यूब। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहीं से क्वेश्चन आयतन से संबंधित पूछा जाता है। और ये आपको दिख रहा है गोला, ठीक है बच्चों। तो इस तरह से मैंने आपको घन और घनाभ से संबंधित सारी चीजों को क्लियर करा दी है कि कौन-कौन से यहाँ पर क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। साथ ही साथ मैंने आपको कौन से सिलेंडर से और यहाँ आपका गोले से सभी आकृतियों के बारे में बता दिया। अब चलेंगे अपने पिटारे की ओर। कौन सा अध्याय पंद्रह, पृष्ठीय क्षेत्रफल एवं आयतन। पृष्ठीय क्षेत्रफल एवं आयतन, आपको चैप्टर का नाम याद हो या ना हो बच्चों, मैं इतना पढ़ा चुका हूं कि मेरे को हर एक चैप्टर का नाम याद है। पृष्ठीय क्षेत्रफल एवं आयतन के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ना चाहेंगे और मैं खोलने वाला हूं खजाना, और ये एक सेकंड में खुल चुका आपका खजाना, खुल चुका। बस देख लो, फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट ले लो। चलिए यहां पर चिपका देते हैं अध्याय पंद्रह। चूंकि अध्याय पंद्रह का होने वाला है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक भी प्रश्न का जवाब मैं यहां पर नहीं दूंगा क्योंकि ये ऑलरेडी मैंने करा कर रखा हुआ है। अगर समझ में नहीं आता कोई क्वेश्चन तब के केस में आपको पूछ लेना है, लेकिन इसके सॉल्यूशन के लिए आपको जाना पड़ेगा मिशन 2023 के अंतर्गत, जहां पर प्लेलिस्ट बनी हुई है वहां पर जाकर पहले इसको देखिए। अगर आपको लगता है कि सर पीडीएफ दे दो तो पीडीएफ भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। टोटल छह क्वेश्चन यहां पर आपको दिख रहे हैं, छह क्वेश्चन। यहां पर क्वेश्चन को बताकर मैं इस वीडियो को लंबा नहीं करना चाहूंगा, ठीक है। चलिए, तो ये तो बात हो गई सर अध्याय पंद्रह के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की। अब एक अध्याय बच चुका है, इसको क्यों छोड़ेंगे, इसी वीडियो में ही कंप्लीट कर लेते हैं ना। तो चलिए अब अध्याय सोलह, अध्याय सोलह आंकड़ों का विश्लेषण आपका कक्षा दसवीं विषय गणित का सबसे अंतिम चैप्टर होने वाला है, ठीक है। अब यहां से, यहां से बच्चों अध्याय सोलह से कोई भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं आता है, डिस्क्रिप्टिव टाइप का ही क्वेश्चन आता है। कैसे कैसे क्वेश्चन आता है, तो एक जो प्रश्न रहेगा वो आपका दो नंबर के लिए रहेगा, एक जो क्वेश्चन रहेगा बच्चों वो आपका रहेगा सर ये पांच नंबर के लिए होने वाला है। अब हम उस पिटारा को खोलने से पहले, अध्याय सोलह के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के पिटारा को खोलने से पहले मैं आपको जितने फॉर्मूले आपको यूज करना है उस अध्याय सोलह में सभी फॉर्मूले को एक जगह मैंने लिखकर आपको दे दिया है। चाहो तो आप यहां पर स्क्रीनशॉट ले सकते हो, नहीं भी लोगे तो आपको यहां पर पीडीएफ के फॉर्म में मिलने ही वाला है। सर औसत कैसे ज्ञात करते हैं, तो औसत बराबर आंकड़ों का योग बटा आंकड़ों की संख्या। औसत ये समांतर माध्य, दोनों के नाम बस में फर्क है, दोनों को निकालने का तरीका सेम होता है, सेम तरीके से निकालते हैं बच्चों, सेम तरीके से निकालते हैं। औसत बोल दे या फिर समांतर माध्य बोल दे, दोनों एक ही चीज होता है, नाम बस में फर्क है, दोनों को एक ही तरीके से निकालते हैं। तो समांतर माध्य के लिए अलग से फॉर्मूला लगा दिया गया, लेकिन, लेकिन ये फॉर्मूला ये आंकड़ों के योग और आंकड़ों बटे आंकड़ों की संख्या की जैसे ही होने वाला है। यहां पर जो आपको ये सिग्मा दिख रहा है ना, जिसे हम english पर समेशन बोलते हैं, इसका मतलब होता है योग। क्या होता है बच्चों, योग होता है, ठीक है।
तो समांतर माध्य एक सौ बारह बराबर समेशन एक सौ अपॉन सर ये होता है एन। इस तरह से हम समांतर माध्य और औसत निकालते दोनों एक ही चीज होती है। अब यहां पर माध्यिका निकालने के लिए भी पूछ लिया जाता है, तो दो तरीके से बच्चों माध्यिका निकालते हैं। अगर ये क्वेश्चन, अगर ये क्वेश्चन जो है आपको टेबल के फॉर्म में न दिया जाए, समांतर माध्य भी हम दो तरीके से निकालते हैं, दो प्रकार का क्वेश्चन बनता है। एक जो क्वेश्चन रहेगा आपको एक पंक्ति में सभी डेटा को दे दिया जाएगा। दूसरे प्रकार में क्या होता है कि जितने भी डेटा दिए जाएंगे ना उसको टेबल के फॉर्म में दिया जाता है। बहुत बड़ी डेटा हमें दी जाती है, इसलिए टेबल के फॉर्म में सजा कर दिया जाता है। तो उस क्वेश्चन के लिए मैं अलग से फॉर्मूला बताने वाला हूं। ये जो फॉर्मूला आपको दिख रहा है, अगर एक पंक्ति में आपको डेटा दिया गया है तो इस फॉर्मूले का यूज करेंगे। इसी फॉर्मूले का यूज टेबल के फॉर्म में भी करने वाले हैं। कैसे करते हैं, कैसे यूज करते हैं, इसको देखने के लिए मिशन 2023 का प्लेलिस्ट बना हुआ है। ठीक, चलिए अब माध्यिका। अब देखो माध्यिका में भी दो प्रकार के क्वेश्चन आते हैं। एक क्वेश्चन में क्या आता है कि एक लाइन में आपको सभी डेटा दिए जाएंगे और दूसरे प्रकार के में क्या होता है, टेबल के फॉर्म में देते हैं। अब यहां पर जो एक लाइन में आपको जो क्वेश्चन दिए जाएंगे ना, इसके दो कंडीशन बनते हैं। यहां पर देखो एमडी बराबर यानी कि माध्यिका जिसे मीडियन बोलते हैं, N plus one upon two वहां पर, ये किसके लिए काम आएगा, तो सर ये काम आने वाला है आपका जब एन का मान, जब आपको पद दिए जाएंगे विषम, जब आपको पद दिए जाएंगे विषम यानी कि एक, यानी कि आपके पास तीन पद दे देंगे, सात पद दे देंगे या फिर नौ पद दे देंगे, इस प्रकार से यदि पद होंगे विषम तो इस वाले फॉर्मूले का यूज करेंगे बच्चों। अगर, अगर पद दे दिए जाएंगे सम, क्या दे दिए गए, सम दे दिए गए, तो आपको इस वाले फॉर्मूले का यूज करना। बिल्कुल स्क्रीनशॉट लेकर रख लो, दो फॉर्मूले मैंने बता दिए, ठीक है। अभी खत्म नहीं हुआ है माध्यिका अभी, और ये समांतर माध्य और एक आता है बहुलक। समांतर माध्य, माध्यिका और बहुलक, यहां से तीनों में से कोई ना कोई एक, तीनों में से कोई ना कोई एक टॉपिक से पांच नंबर के लिए क्वेश्चन आने वाला है। टेबल के फॉर्म में बिल्कुल एक ना एक क्वेश्चन आने वाला है, ठीक है बच्चों। अब उसका भी फॉर्मूला मैं यहां पर आपको बताने वाला हूं। जैसे कि मैंने कहा था कि समांतर माध्य, माध्यिका और बहुलक, यहां से तीनों टॉपिक में से बिल्कुल एक ना एक टॉपिक से क्वेश्चन आने ही वाला है पांच नंबर के लिए, ठीक है। तो ये तीनों फॉर्मूला बिल्कुल आप स्क्रीनशॉट लेकर रख लो। समांतर माध्य ऐसे ज्ञात करते हैं, माध्यिका मीडियम बराबर ऐसे ज्ञात करते हैं, बहुलक बराबर ऐसे फॉर्मूला से निकालते हैं। अब यहां पर आप पूछोगे कि ये सर एफ वन क्या है, एफ जीरो क्या है, तो यहां पर बच्चों वीडियो को लंबा नहीं करते यार, ऑलरेडी मैंने मिशन 2023 के अंतर्गत इसको बता कर रखा है बच्चों, इसको आप जाकर बिल्कुल देख लो, हर एक चीज आपको क्लियर हो जाएगी। तो एक, एक ही स्लाइड में मैंने एक नहीं, दो स्लाइड में, दो स्लाइड में सभी फॉर्मूले को एक जगह लिखवा दिए हैं और आपको कहीं भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब वह घड़ी आ चुकी है जहां पर मैं आपको अध्याय 16 के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को खोलने जा रहा हूं। ये खुल चुका, ये खुल जा, सिम सिम खुल चुका। ये देख लो बच्चों, पहले ही स्क्रीन पर आपको जाके पांच क्वेश्चन, जहां से दो नंबर के लिए क्वेश्चन पूछे जाने के चांसेस बनते हैं। सबके सब टेन स्टार वाले क्वेश्चन है, टेन स्टार वाले क्वेश्चन है। सभी प्रश्नों को मैंने मिशन 2023 के अंतर्गत करा कर रख चुका हूं, वहां पर जाइए देखिए, या फिर लगता है कि सर पीडीएफ दे दो तो पीडीएफ भी मिलने वाला है, उससे भी आप तैयारी अच्छे से कर सकते हो। बस तैयारी करना है, चाहे कहीं से भी करो, ठीक है। चलिए तो बिल्कुल इसको स्क्रीनशॉट लेकर रख लो। पांच प्रश्न यहां से होंगे, तीन प्रश्न और बताने वाला हूं। तीन प्रश्न कौन कौन से हैं, तो यहां पर दो प्रश्न आपको दिख जाएंगे, प्रश्न क्रमांक छह और प्रश्न क्रमांक सात, ठीक है। प्रश्न क्रमांक छह में समांतर माध्य निकालने के लिए बोला गया है, यहां पर माध्यिका निकालने के बोला है, और यहां पर एक और प्रश्न है प्रश्न क्रमांक आठ में बहुलक निकालने के लिए बोला है। मैं ये बार बार बोलता हूं बच्चों की जरूरी नहीं है कि यही क्वेश्चन आएंगे, लेकिन इतने ही टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। अगर इन प्रश्नों को आपने प्रैक्टिस कर लिया है ना, तो आपको पता तक नहीं चलेगा कि ये क्वेश्चन सर ने करवाया था कि नहीं करवाया था, क्योंकि बस डेटा बदल जाएंगे, डेटा बदल जाएंगे, लेकिन उसको सॉल्व करने का तरीका वही रहेगा। अगर यहां पर देख लो, अगर यहां पर 80 के 60 की जगह 80 लिख देंगे तो बच्चा कोई बोल देगा कि सर आपने क्वेश्चन करवाया ही नहीं करके। तो इसमें फर्क क्या है बच्चों, हर एक क्वेश्चन को मैं थोड़ी करवाऊंगा भैया, थोड़ा बहुत तो डेटा चेंज करेंगे ही ना बोर्ड वाले, डेटा तो चेंज करेंगे ही ना, लेकिन क्वेश्चन को सॉल्व करने का हमारा जो फॉर्मेट है ये मैंने आपको सिखा कर रखा हुआ मिशन 2023 के अंतर्गत। सभी क्वेश्चन के आंसर के लिए आपको जाना पड़ेगा मिशन 2023 के अंतर्गत। सभी प्रश्नों को मैंने अच्छे से समझा कर रखा हुआ है। पहले इन प्रश्नों की तैयारी करेंगे, फिर समय पर बचा जाएगा तो क्या करेंगे, बाकी के प्रश्नों की तैयारी आप लोगों को कर लेना है। तो इस तरह से बच्चों जो हमारा अंतिम प्रहार चल रहा था, अंतिम प्रहार के अभी तक मैंने आपको आठ लेक्चर प्रोवाइड कर चुका हूं। लेक्चर नंबर टू से लेकर लेक्चर नंबर आठ तक मैंने आपको अध्याय एक से लेकर अध्याय सोलह तक के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बता चुका हूं। अब आपकी बारी आती है, आप कितना मेहनत करते हो। जितना ज्यादा मेहनत करोगे ना, उतने ही ज्यादा आपको सफलता मिलने वाली है, आप अच्छे अंकों से उत्तीर्ण होने वाले हैं, ठीक है। अब आपको बहुत जी तोड़ मेहनत करना, जी तोड़ मेहनत करना है। हर एक चीजों को भूल जाओ, मोबाइल को दूर में रखो, दोस्त यार को दूर में रखो, बस पढ़ाई में जुट जाओ। जितना ज्यादा पढ़ने वाले हो उतना ही ज्यादा आपको नंबर मिलने वाला है। तो प्रैक्टिस करते रहना, इतना प्रैक्टिस कर लेना ना कि आपके क्वेश्चन का आंसर तक आपको मालूम होना चाहिए। इतना प्रैक्टिस करना कि क्वेश्चन को देखते ही आपका आंसर आपके दिमाग में छप जाना चाहिए, ठीक है बच्चों। चलिए अब इस अंतिम प्रहार का एक और वीडियो आने वाला है, जहां पर जैसे कि मैंने आपको स्ट्रेटेजी वाले ही क्लास में बताया था कि सबसे लास्ट वाले क्लास में मैं क्या करूंगा, आपको सैंपल पेपर सॉल्व करवाने वाला हूं। सॉल्व मैं करवाऊंगा नहीं, मैं आपको बस लिखने का तरीका बताऊंगा, ठीक है। सॉल्व उसको आपको खुद करना पड़ेगा। पहले आप आठ तारीख तक क्या करोगे, सभी क्वेश्चन को पहले प्रैक्टिस कर लोगे। इतना प्रैक्टिस कर लेना है कि आपको डबल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बहुत ज्यादा प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है बच्चों। देखिए उसके बाद 9 तारीख को, 9 तारीख को आप क्या करेंगे, पूरा दिन भर करोगे रिवीजन। क्या करोगे, रिवीजन करोगे। और जैसे ही नाइट में पढ़ने के लिए बैठोगे आप क्या करोगे, सैंपल पेपर को सॉल्व करोगे। सैंपल पेपर को, जितने भी सैंपल पेपर मैं आपको क्वेश्चन देने वाला हूं, दो सैंपल पेपर हो जाएंगे। एक सैंपल पेपर मैंने ऑलरेडी देकर रखा हुआ है, एक सैंपल पेपर मैं और करवाने जा रहा हूं, उसको भी आपको देख लेना है, ठीक है। अगर किसी भी तरह के किसी भी तरह से आपके दिमाग में डाउट चल रहे होंगे, शंका हो रही होगी, तो बिल्कुल बिना किसी झिझक के आपको उसको पूछ लेना है। मैं हर एक क्वेश्चन का जवाब देने वाला हूं, ठीक है। तो चलिए, अगर वीडियो अच्छा लगता होगा तो लाइक करना, कमेंट करना है और दोस्तों तक शेयर करना है। हम मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।